दोस्ते मेरे अधिय पिकाजी और मेरे दोस्तों मेरा नाम साहिस्ट शिरारे हैं मैं दुसरी कक्षा में पढ़ता हूँ मैं आज आपको कहानी बताने वाला हूँ गिलेरी और एक कववा नीम के एक पेंट पर गिलेरी और एक कववा रहते थें दोनों पक्के दोस्तें यहां गिलेरी पडिश्रमी थी और वहां कववा बेहर आलसी था एक दिन दोनों में खेती करने का नेनिय लिया गिलेरी ने कववे से कहा कववे भाई चलो खेत जोत कराना है कववे ने कहा तुम तूचल में आता हूँ चुपड़ी रोटी खाता हूँ ठंडा पानी पीता हूँ हडी डालबर बैटा हूँ यहां सुनकर गिलेरी चली गई और वो खेत जोत कर आ गई इस बार खेती में बीच बोने थें गिलेरी ने कववे से कहा तूचल में आता हूँ चुपड़ी रोटी खाता हूँ ठंडा पानी पीता हूँ हरी डालबर बैठा हूँ यहां सुनकर गिलेरी चली गई और वो खेत जो खेत में बीच बोकर आ गई कुछ दिनों बार बीच से ननने ननने पोधे निकल आये और वो कुछ दिनों बार बड़े भी हो गई इस बार उनकी निराई करनी थें गिलेरी ने कव्वे से कहा कव्वे भाई चलो खेट की निराई करनी है लेकिन कव्वे तो आलती था कव्वे ने अपना वही पुराना बहना दो राया इस बार खेट की सिंचाई करने का समय आया गिलेरी ने कव्वे से कहा कव्वे भाई चलो खेट की सिंचाई करनी है गिलेरी खेट की सिंचाई करके आ गई इस बार फसल पक गई थी आप उन्हों काट लाना था गिलेरी ने कव्वे से कहा कव्वे भाई चलो फसल पक गई है उन्हें काट लाते हैं कव्वे ने उत्तर दिया तू चल मैं आता हूँ चुपड़ी रोटी खाता हूँ ठंडा पानी पीता हूँ हरी डाल पर बैटा हूँ यह सुनकर गिलेरी चली गई और अपने हिस्से की फसल काट लाएं गिलेरी ने कव्वे से कहां कव्वे भाई जाओ फसल काट लाँ देखो बादल घीर आएं कहां तुमारी सारी फसल बरबात न हो जाएं कव्वे ने उत्तर दिया जाओँगा जी जाओँगा फसल काटने जाओँगा लेकिन पहले चुपड़ी रोटी खाओँगा जाओंगा जी जाओंगा फसल कटने जाओंगा लेकिन पहले ठंडा पानी पीकर प्यास बुझाओंगा तुभे बादल गीर आई और बहुत घंगोर वर्शन होई कव्य की सारी फसल बरबात हो गए यहां देखकर कववा बहुत पश्टाया उसने गिलेडी से शमा मांगी और कहां आप में गभी आलस नहीं करूंगा यहां उसने तूचल में आता हूं का गाना सदा सदा के लिए छोड़ दिया मैं आप सभी को हिंदी दिवस की शुपकाइमा देता हूं इस कहानी से हमें यह स्थिक मिलती है कि गभी आलस नहीं करना चाहिए अपने सभी काम समय पर करना चाहिए शुक्रिया